गुद बॉर्णिं इस्टेम्रफोर एंड ये क्लासेस में आपका स्वागत है आज मैं आपको आनलाइन जेमेट्री से बताने वाली हुन रहा है इसमें आप देख लिए ये परिमीटर आज आपका टॉपिक है ठीक है चैप्टर का आपका परिमीटर परिमीटर में आपका एक कि भी सी और डी इसी धंक से बने ता इसलिए इसमें आपको कुछ दिक्ट नहीं बने चाहिए सबसे फहले बात है यहां मैं आपको बता रही हूँ find the perimeter of the triangle whose sides are यानि perimeter का इसमें आपको triangle का sides बताना है तो सबसे पहले देख रहे है आपका question है 16 cm, 18 cm and 34 cm इसमें से AB equal to 16CM, BC equal to 24CM and CA equal to 18CM. अब हम यहाँ पर आपको एक टेंगल दे रहे हैं जिसका नाम है A, B और C. A, B और C में इसको मानना है कौन से AB हमारा कितना है 16CM plus BC कितना है 24CM and आपका CA या AC कितना है तो A3CM. इन तीनों को हमें क्या करना है? तीनों को लेकर के हम इसको एड करेंगे और एड करने के बाद इसका हम परिमितर भी का रहे हैं. तो सबसे पहले यदर हम तीनों को एड करेंगे एड करने के बाद हमारा यहाँ पर आएगा 58CM. इसमें आपको पताना ज़रुडी है तो फिर हम इसके बाद वाले चिप्टर में इसके बाद वाले कोशन में फिर हमको इसको क्लिया कर देए तो सबसे पहले आप इसको ध्यान दीजिए अगर इसमें कोई दिक्कत है तो मैं एक बार इसको फिर समया देती हूँ यह कोशन आपका 16CM, 18CM and 24CM का ट्रैंगल है इसको A, B, C माला गया है इसका नेमली A, B, B, C and C, A करते हैं आप हम इसको पेरिमेटर के अनुसार इसको हम एरंज करेंगे यहाँ पर पेरिमेटर आप दिचांगल A, B equal to 16CM, B, C equal to 24CM, plus C equal to 18CM तेनों को हम एर्ट करेंगो जिए हम 58CM आजाएगा और यहाँ पर सबसे नीचे में 58CM आपको बात कहां में है तरिये की दपरिमेटर आफ दिचांगल A, B, C, A, B, C, A, B, C एक 58CM ओके बच्चों फिर मैं इसके बाद आपको कोर्शन नमबर 3 & 4 फिर मैं इसे बताऊंगी कोशिस कीजिएगा इसको बनाने का पेंग, कॉपी लेकर के बैठिये और इसको बनाएगे अगर कोई प्रॉब्लम हो तर फिर नेक्स कोर्शन में इसको और सबचांगे ओके बच्चों, बाई, से यु झाय।